दुबई के शाही परिवार की सबसे खुबसूरत राजकुमारी शेखा महरा मुह में सोने का चम्मच लेकर जन्मी इस राजकुमारी का सबसे बड़ा शौक दुनिया के सबसे महंगे और खुबसूरत घोरे को पालने का है शेखा महरा को अकसर दुबई में बीविन्य घोर दौर में भाग लेते देखा जाता है उनके पास दुनिया के लगभग 11 बहतरिन घोरे है वो उनके देखभाल के लिए सालाना 4 मिलियन डौर खर्च करती है जब आप उनकी कार कलिक्षन देखेंगे तो आपके आखे आपके सर पर आ जाएंगे उन्होंने अपने कार कलिक्षन को दुनिया की सबसे महंगी कारों से भर दिया है मेकलारिन, बुलाटी, फेरारी या लंबुर गिनी वो खुद ड्राइव करती है इसके अलावा उनके पास प्रित्वे पर मौजूद बिविन्य प्रकार के जानवारों का संग्रह है इनमें बिविन्य प्रकार के कुत्ते और जलिय यंतु शामिल है दुनिया का सबसे खुबसूरत शेड को वो खुद पालती है खाना पीना बेशक राजकुमारी का शौक नहीं है साधारन जंक फूट उनका पसंदीदा है लेकिन वो बात उनके कप्रों पर लागू नहीं होता है वो दुनिया में केबल सबसे प्रसिध्य डिजाइनर कप्रे पहनती है और एक कप्रे केबल एक ही बार पहनती है शेखा महरा दुनिया के सबसे महंगा घर हाउस ओफ खलीफा में रहती है इस घर को इस तरहा से बनाया गया है कि ऐसा लगता है जैसे धर्ती पर स्वर्ब का कोई टुकरा बन गया हो इस इटो के बने घर की लगभक हर चीज़ को सोने या हीरे से सजाया गया है क्या आप जानते हैं इस घर में रहने वाली शेखा महरा का उम्र कितना है केबल 27 उन्हें दुनिया की सबसे कम उम्र वाली अमीर राजकुमारी कहा जाता है उक्सफोर्ट युनिवर्सिटी से सनातक करने वाली राजकुमारी वर्तमान में वीविन्य सामाजिक गतिवीधियों में लगी हुई है वो अभी भी दुबई में महिलाओं की अधिकारों के लिए लड रही है उनकी फांडिंग से दुबई में कई स्कूल भी चलाया जा रहा है अन्नाई के खिलाफ उनकी आवास हमेशा उच्री रहती है परिवार में कोई समस्या हो तो भी महरा बहस करना छोड़ती नहीं है इसलिए उन्हें शाही परिवार में सबसे ज्यादा जागरुक राजकुमारी कहा जाता है शोशल मीडिया पर उनके फॉलोवर्स की कमी नहीं है चाहे वो फेस्बुक हो या ट्वीटर या इंस्टाग्राम हर जगा उनके अंगेनत फॉलोवर्स और शुबचिन तक है और कुछ लोग उन्हें अपने आदर्श मानते हैं आप चाहे तो उनके द्वारा इंस्टाग्राम पर पोस्ट की गई बिभिन्य तस्पीरे भी देख सकते हैं तो दोस्तों ये था आज का हमारा आयोजन